नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्नो में दोस्तों दुनिया में और भारत में भी कोरोना वाइरस के बहुत सारे मामले आएं इस बीच लोग कोरोनटाइन में रह रहे हैं लोग एक दूसरे से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं और साथ ही प्रिकॉशन रख रहे हैं लोग घर में बंद हैं इसके साथ ही आपको यह जानना बहुत ही जरूरी है कि कोरोना से कैसे निपटा जाए कोरोना क्या है कोरोना के बारे में सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए Apollo Medical Apollo का नम आपने सुना होगा Apollo ने एक course launch किया है जिसमें 30 मिनट का course है और इस course के बाद आपको एक certificate मिलता है इस वीडियो में चले मैं बताऊंगा कि कैसे आपको registration करना है और उसके बाद किस तरह से आपको ये course को complete करना है सबसे पहले आपको Chrome browser open करना है Chrome browser open करने के बाद यहाँ पर उपर इस वीडियो के एक description में आपको link मिलेगा उस link को follow करना है आपको उस link पर जाईए और वहाँ पर आपको link पर जब click करेंगे तो कुछ इस तरह का interface खुलेगा ये interface खुलेगा और यहाँ पर आपको registration करना है आपको अपनी personal detail देके register करना है सबसे पहले detail में आपको डालना है यहाँ पर अपना पहला नाम और यहाँ पर नीचे लिखना है last name first name और last name इसके बाद आपको अपनी email ID डालनी है email ID टाइप करने के बाद आपको अपना contact number लिखना है contact number के बाद अपनी gender select कीजिए इसके बाद इंडिया पहले से ही लिखा है अगर आप किसी और country से हैं तो यहाँ पर और country डाल सकते हैं अदरवाज इंडिया कौन से state से आप हैं तो आप अपने state का नाम यहाँ पर डालें उसके बाद यूजर नेम एक यूनिक यूजर नेम क् कुछ भी लिख सकते हैं मैं यहाँ पर लिख रहा हूं सिंग कुंदन 01 और इसके बाद यहाँ पर एक पासवर्ड बनाना है कि पासवर्ड मैं आपको बताऊंगा नहीं कि क्या मैं पासवर्ड डाल रहा हूं और जब आप पासवर्ड डालते हैं तो यहाँ लिख क्या आता है कि minimum 8 character required and no special character कोई special character नहीं चाहिए इसमें तो मैंने हटा दिया special character special character हटा देने के बाद यह पासवर्ड डाल दिया यह सारी डिटेल भरने के बाद आपको register पर क्लिक करने account आपका create हो गया है account के अंदर यह यहाँ पर आप देख रहे हैं screen पर course taken यहाँ पर course लिखा हुआ है mcovid-19 awareness and prevention program यह course का interface है और इस पर आपको click करके यहाँ पर एक learn का option मिल जाता है learn के option पर click करना है और is course को complete करना है आपके सामने यहाँ पर चार option मिलते हैं जिसमें video है assessment है certificate है और downloads है सबसे पहले आपको यहाँ पर कुछ videos दियों हैं उन्हें देखना है यह नीचे आप देख रहे हैं चार videos हैं आपको एक एक करके सारे videos देखने हैं और इसी videos पर आधारित आपको assessment test देना है assessment test जब आप चारो videos सही से देख लेंगे तब ही आप assessment test शुरू करें video देखने के बाद simply assessment पर आप click करेंगे assessment पर click करने के बाद यहां आप देख रहे हैं objective category का है और take assessment आपको इस पर click कर लेना है take assessment पर इस पर click करते हैं एक नया window खुलेगा उस window में total questions 10 होंगे time होगा आपके पास 10 minute का 10 minute में 10 question करने हैं तो आपको यहां पर I have read the instructions पर click करना है और उसके बाद exam start कर देना है दोस्तो assessment complete करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से status आएगा finish का जिसमें result यहां पर show करेगा result के बाद आपका कितना score रहा है वो show करेगा और उसके बाद certificate रशो करेगा certificate यह नीचे option है जिस पर आप click कर सकते हैं और अपना certificate यहां से देख सकते हैं उसे download भी कर सकते हैं आप देख रहे हैं टेकनिकल यूट्यूब चैनल टेकनो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए और अगर facebook पर देख रहे हैं तो इस पेज को like कीजिए ताकि हम इसी तरह के और भी वीडियोज आप तक पहुँचा सके